नमस्कार, Nagpur HULCHAL में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur की विविध हलचल पर।
संत निरंकारी मिशन के सौजन्य से दो रक्तदान शिविरों का आयोजन पारडी, हुडकेश्वर और वाड़ी में हुआ, जिसमें कुल एक सौ छियानवे यूनिट रक्त का संकलन डागा एवं मेयो अस्पताल के शासकीय ब्लड बैंक के सहयोग से किया गया। सर्वप्रथम रक्तदान शिविर का शुभारंभ राष्ट्रवादी कांग्रेस शहर अध्यक्ष दुनेश्वर पेठे द्वारा किया गया। दूसरे रक्तदान शिविर का शुभारंभ समाज सेवी सुरेश बालपांडे के हाथों किया गया। रक्तदान शिविर में रोशनलाल शर्मा, जितेंद्र जेसवानी, उमाकांत अग्निहोत्री, एस एम शर्मा, गुड्डू रहांगडले, लीलाधर पटले प्रमुखता से उपस्थित थे। जयप्रकाश शर्मा और श्यामनारायण प्रजापति ने सभी का स्वागत एवं धन्यवाद ज्ञापित किया। आचार्य विद्यासागर महामुनिराज के परम शिष्य मुनिश्री पावन सागर महाराज एवं Nagpur नगर गौरव मुनि श्री सुभद्र सागर महाराज का दिगंबर जैन शांतिनाथ मंदिर तुलसीनगर से पदविहार कर दिगंबर जैन परिवार मंदिर पवारपुरा इतवारी Nagpur में भव्य अगवानी हुई। अगवानी में दिगंबर जैन परिवार मंदिर ट्रस्ट, ज्ञानोदय सेवा संघ, स्वर्णोपासक संघ, तुलसीनगर महिला मंडल, पवारपुरा महिला मंडल एवं अन्य जैन संगठनों के प्रतिनिधि तथा भक्तगण उपस्थित थे। मुनि संघ दिगंबर जैन पवारपुरा मंदिर में विराजमान है शिखर चंद नायक, संतोष बैसाखिया, दिनेश जैन, संतोष जैन, राजू जैन। आचार्य श्री से प्रवचन हेतु निवेदन कर आशीर्वाद प्राप्त किया। आज आचार्य श्री का प्रवचन जारी है और सभी श्रद्धालुओं से प्रवचन का लाभ लेने का आह्वान ट्रस्ट के पदाधिकारियों ने किया है। अखंड भारत विचार मंच की ओर से 1 जनवरी से 10 जनवरी तक श्री राम कथा का आयोजन मानकापुर स्थित प्राचीन शिव मंदिर के प्रांगण में किया जा रहा है। श्री राम कथा का समय दोपहर 3 से शाम 7 बजे तक रखा गया है। मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष मनोज कुमार सिंह ने बताया कि संगीत में श्री राम कथा का सरस रसपान चित्रकूट के श्री राम कथाकार राजन महाराज भक्तों को कराएंगे। कथा की कलश यात्रा शनिवार 1 जनवरी को दोपहर 12 बजे न्यू हनुमान मंदिर से कथास्थली प्राचीन शिव मंदिर पहुंचेंगी। श्री राम कथा की तैयारी अपनी पूर्णता पर है। श्री राम कथा में कोरोना नियम का पालन किए जाने की जानकारी उन्होंने दी। सभी से मास्क लगाकर आने का आग्रह अध्यक्ष ने किया। श्री राम कथा के लिए भव्य पंडाल बनाया गया है। कथा की सफलतार्थ मंच के सभी पदाधिकारी व कार्यकर्ता प्रयासरत है। मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल की अध्यक्षता में दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे की राजभाषा कार्यान्वयन समिति की चौथी बैठक आयोजित की गई। उक्त बैठक में अपर मुख्य राजभाषा अधिकारी एवं अपर मंडल रेल प्रबंधक ओ ए के सूर्यवंशी तथा सभी शाखा अधिकारी उपस्थित थे। बैठक का संचालन समिति के सचिव एवं राजभाषा अधिकारी गौतम श्रीवास्तव द्वारा किया गया। इस बैठक में 30 सितंबर को समाप्त तिमाही अवधि की राजभाषा प्रगति से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की गई।
बैठक के प्रारंभ में ए के सूर्यवंशी, अपर मुख्य राजभाषा अधिकारी एवं अपर मंडल रेल प्रबंधक ने बैठक में उपस्थित समिति के अध्यक्ष एवं सभी सदस्यों का स्वागत किया। उन्होंने शाखा अधिकारियों को संबोधित करते हुए कहा कि तकनीकी शब्दों को हिंदी में लिखते समय विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए ताकि उसको समझने एवं प्रयोग करने में कोई भ्रम की स्थिति उत्पन्न न हो। इसके लिए तकनीकी प्रकृति के अंग्रेजी शब्दों को देवनागरी लिपि में लिखा जाना एक बेहतरीन तरीका हो सकता है। साथ ही राजभाषा हिंदी में काम करते समय बिल्कुल सरल एवं सहज शब्दों का प्रयोग किया जाना चाहिए। अपने अध्यक्षीय संबोधन में मंडल राजभाषा कार्यान्वयन समिति, दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, Nagpur मंडल के अध्यक्ष एवं मंडल रेल प्रबंधक मनिंदर उप्पल ने राजभाषा नियम 1976 के अनुपालन पर प्रसन्नता व्यक्त की। दक्षिण Nagpur के विधायक मोहन मते के जन्मदिन के अवसर पर भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा दक्षिण Nagpur एवं शहर भाजपा पदाधिकारियों ने सरकारी मेडिकल कॉलेज परिसर में जरूरतमंदों को कंबलों का वितरण किया। इस अवसर पर दक्षिण मंडल अध्यक्ष देवेंद्र दस्तुरे, भाजपा अनुसूचित जाति मोर्चा नगर अध्यक्ष राजेश हाथीबेड़, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अशोक मेंढे, महामंत्री नगर सेवक नागेश सहारे, पूर्व नगर संगठन मंत्री भोजराज डुम्बे, मोर्चा दक्षिण मंडल अध्यक्ष चंद्रशेखर केलझरे, प्रदेश कार्यकारिणी सदस्य प्रभाकर मेश्राम, नगर कोषाध्यक्ष शरद पार्थी, बंटी पैसाडेली, संघपाल काले, हिमांशु पारधी, उपाध्यक्ष संदीप बेले, अमित गांजरे, महामंत्री कैलाश डोंगड़े, शिवपाल खौशी, दीपक सकुलकर और सत्यन काटरकर मौजूद थे। Metro reach two Sitabuldi interchange से ऑटोमोटिव चौक मेट्रो स्टेशन और reach four Sitabuldi interchange Prajapati Nagar station के बीच मेट्रो सेवा शुरू की जाएगी। हाल ही में सीताबर्डी इंटरचेंज से वैष्णो देवी मेट्रो स्टेशन के बीच सेंट्रल एवेन्यू रोड पर टेस्ट रन किया गया। महामेट्रो ने वर्ष 2012 में कोरोना के दौरान विषम परिस्थितियों में भी कई महत्वपूर्ण कार्य किए गए। इस दौरान मेट्रो की सेवा बहाल रही। 2021 में महामेट्रो Nagpur के महत्वपूर्ण कार्य इस प्रकार है। 9 जनवरी 2021 को Nagpur मेट्रो के फेसबुक पेज को 6 लाख लाइक्स पाना, 24 जनवरी 2021 को उन्नति फाउंडेशन और छात्र जागृति संगठन द्वारा संयुक्त रूप से रीच फोर में मेट्रो संवाद का आयोजन होना, 26 जनवरी 2021 को कुल छप्पन हजार चार सौ छह नागरिकों ने मेट्रो से यात्रा की, जिसने पिछले सभी रिकॉर्ड तोड़ दिए। 1 फरवरी 2021 को Nagpur मेट्रो फेज टू और नासिक मेट्रो नियो के लिए केंद्रीय बजट में क्रमशः पाँच हजार नौ सौ छिहत्तर करोड़ और दो हजार बयानवे करोड़ रुपए की घोषणा की गई। 9 फरवरी 2021 को फ्रांस के राजदूत इमैनुअल और अधिकारियों ने Nagpur मेट्रो का दौरा किया। इसके अलावा और भी कई उपलब्धियां शामिल हैं।
प्रधानमंत्री रोजगार निर्मित कार्यक्रम से देश में लाखों रोजगार निर्माण हो रहे हैं। सूक्ष्म, लघु व मध्यम उद्योग मंत्रालय भारत सरकार के तहत नए उद्योग स्थापित करने वाले उद्योजक को उद्योग के लिए 10 लाख तथा उत्पादन प्रक्रिया उद्योग के लिए 25 लाख कर्ज देने का प्रावधान है। पिछले कई वर्षों से यह कर्ज मर्यादा को बढ़ाए जाने की मांग पूरे देश में की जा रही है। आज के जमाने में कम लागत में उद्योग स्थापित नहीं होने के कारण आर्थिक स्तर घट रहा है। अनेक उद्योग लिमिट न बढ़ने के कारण शुरू नहीं हो रहे हैं। यह लिमिट बढ़ने के लिए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी की ओर से सूक्ष्म, लघु व मध्यम उद्योग मंत्रालय में प्रस्ताव भेजा गया था। उस वक्त प्रयास किया गया, मगर कोरोना की वजह से इस बात पर वित्त विभाग ध्यान नहीं दे रहा था। इस बात की ओर Nagpur महानगर कामगार आघाड़ी के अध्यक्ष पूर्व पार्षद भास्कर पराते का ध्यान गया। उन्होंने Nagpur में एग्रोविजन राष्ट्रीय कृषि प्रदर्शनी में आए केंद्रीय सूक्ष्म, लघु व मध्यम उद्योग मंत्री नारायण राणे को भाजपा विनकर आघाड़ी प्रदेश अध्यक्ष श्याम चांदेकर तथा भाजपा कामगार आघाड़ी पूर्व विदर्भ संयोजक जयसिंह कछवाहा के नेतृत्व में तथा भाजपा के वरिष्ठ नेता खादी ग्रामोद्योग आयोग के केंद्रीय सदस्य जयप्रकाश गुप्ता इनके नेतृत्व में ज्ञापन सौंपकर प्रधानमंत्री रोजगार निर्मित कार्यक्रम की कर्ज मर्यादा को 25 लाख से 50 लाख करने तथा अनुदान राशि 35 प्रतिशत से 50 प्रतिशत करने की मांग की। नगर की सुप्रसिद्ध सामाजिक तथा सांस्कृतिक संस्था ज्येष्ठ मित्र मंडल के सत्रहवें स्थापना दिवस पर जरीपटका स्थित मातेश्वरी भवन में सदाबहार किशोर कुमार संगीतमय कार्यक्रम का शानदार आयोजन किया गया। इस कार्यक्रम के सौजन्यकर्ता सर्वश्री महेश कुमार आनंदानी, मुरली वाधवानी, मोहन सोईथानी, हरीश केवल रामानी, रितेश कुमार रोचलानी व जयकी पारवानी थे। कार्यक्रम की प्रस्तावना व संक्षिप्त परिचय मंडल के अध्यक्ष अर्जुन दास आहूजा ने दिया। इस अवसर पर उपस्थित सभी सौजन्यकर्ताओं का सत्कार शॉल, श्रीफल व पुष्प गुच्छ देकर किया गया। सभी गायक व वादक कलाकारों का परिचय करवाते हुए उन्हें मंच पर आमंत्रित किया गया व हर्षध्वनि से उनका सत्कार किया गया। स्वागत समारोह का कुशल मंच संचालन व आभार मंडल के सहसचिव रमेश सचदेव ने किया। संगीत में कार्यक्रम की शुरुआत करते हुए मंच सुप्रसिद्ध उद्घोषक डॉक्टर मनोज सालपेकर को सुपुर्द किया। गायक कलाकारों में सागर मधुमटके, सारंग जोशी, शिवानी जोशी ने एक से बढ़कर एक गीतों की प्रस्तुति देते हुए ये शाम मस्तानी, चला जाता हूँ किसी की धुन में, जय जय शिवशंकर, एक चतुर नार, बाबू समझो इशारे, हाल कैसा है जनाब का, बचना है हसीनों, भंवरे की गुंजन है मेरा दिल, एक लड़की भीगी भागी सी, ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे, गाकर कार्यक्रम को चरम पर पहुंचाया।
केंद्र सरकार व जीएसटी परिषद ने टेक्सटाइल उद्योग में टैक्स रिफंड की समस्या दूर करने के नाम पर टैक्स बढ़ाने के लिए 1 जनवरी 2022 से जीएसटी दर 5 से बढ़ाकर 12 प्रतिशत करने का तुगलकी निर्णय लिया है। महाराष्ट्र प्रदेश व्यापारी व उद्योग सेल ने इस निर्णय का कड़ा विरोध जाहिर किया। कांग्रेस प्रदेश व्यापारी उद्योग सेल के मुखिया अतुल कोटेचा ने बताया कि इससे देश में कपड़ा महंगा होगा। संभवतः कपड़ा व्यापारियों द्वारा टैक्स की चोरी करने की संभावना भी बढ़ जाएगी। इससे सरकार के मंसूबे पर पानी फिर सकता है। सरकार का यह अर्थहीन कदम है। इससे आम जनता पर महंगाई की मार बढ़ेगी। सरकार को इस निर्णय पर पुनर्विचार करना चाहिए और कपड़े पर लगे 12 प्रतिशत जीएसटी को हटाकर 5 प्रतिशत ही रहने देना चाहिए, जिससे टैक्स रिफंड की समस्या दूर होगी और कपड़े पर महंगाई की मार नहीं पड़ेगी। कोटेचा ने कहा कि सरकार की दबंगई नहीं चलेगी। सरकार ने 5 करोड़ से कपड़े पर 12 प्रतिशत टैक्स का निर्णय अमल में लाने की तैयारी की है। यह अन्यायकारक है। पहले ही व्यापारी टैक्स के बोझ तले दबे हैं। अब सरकार की दबंगई से कपड़ा व्यापार उभरने की बजाय बर्बाद होने की कगार पर आएगा। आज 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 18 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 18 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल, कामटी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दत्त के मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल, इमामवाड़ा इंदिरा गांधी अस्पताल, गांधीनगर मनपा स्त्री अस्पताल, पांच पावली और प्रगति हॉल दिघोरी में उपलब्ध है।
जरीपटका स्थित महालक्ष्मी अपार्टमेंट में हरीश महाराज के निवास स्थान पर सप्तम दिवसीय श्रीमद् भागवत कथा ज्ञान यज्ञ का समापन हुआ। इस अवसर पर सुंदर भजनों का गुणगान किया गया। अंत में सभी ने महाआरती कर प्रसाद ग्रहण किया। इस कथा में पंडित हरीश शर्मा, दयाल महाराज, पंडित त्रिलोकचंद शर्मा, दीपक बोलाकानी, विवेक मिश्रा, राजू महाराज, कपिल शर्मा, प्रकाश महाराज, अरुण झा, सुनील महाराज, राजेश शर्मा, प्रणव मिश्रा, हीरालाल शर्मा आदि उपस्थित थे। स्थानीय अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल में पूरे हर्षोल्लास से स्कूल की सदन में क्रिसमस मनाया गया। कार्यक्रम का सफल संचालन वंदना बारापात्रे ने किया। क्रिसमस ईसा मसीह के जन्म की खुशी में मनाया जाता है। उन्हें भगवान का बेटा कहा जाता है। क्रिसमस का नाम भी क्राइस्ट से पड़ा। बाइबल में जीसस की कोई बर्थ डेट नहीं दी गई है।
336 ईस्वी पूर्व में रोमन के पहले ईसाई रोमन सम्राट के समय में सबसे पहले क्रिसमस 25 दिसंबर को मनाया गया। इसके कुछ सालों बाद पोप जूलियस ने आधिकारिक तौर पर जीसस के जन्म को 25 दिसंबर को ही मनाने का ऐलान किया। कुछ देशों में ईसाई परिवारों के बच्चे रात के समय अपने घरों के बाहर अपने मोजे और कपड़े सुखाते हुए देखे जा सकते हैं। इसके पीछे मान्यता यह है कि सांता क्लॉज रात के समय आकर उनके कपड़ों में मनपसंद उपहार भर जाएंगे। Santa Claus Christmas tree, cake और जिंगल बेल का गीत इस त्योहार की अनूठी पहचान है। अरविंद इंडो पब्लिक स्कूल ने नृत्य नाटिका के माध्यम से क्रिसमस का त्योहार मनाया। सेंटा क्लॉज ने बच्चों में चॉकलेट बांटी, सभी बच्चों को केक बांटा गया। स्कूल के प्राचार्य राजेंद्र मिश्रा ने सदन को संबोधित करते हुए उपस्थित बच्चों और स्टाफ को क्रिसमस की हार्दिक शुभकामनाएं दी। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार की अध्यक्षता में पुलिस विभाग एवं सराफा व्यापारियों की एक समीक्षा बैठक पुलिस जिम खाना सिविल लाइंस में संपन्न हुई। इस बैठक में अतिरिक्त पुलिस आयुक्त, सभी जोन के उपायुक्त उपस्थित थे। दक्षता समिति, Nagpur सराफा एसोसिएशन, महाराष्ट्र स्वर्णकार संस्था, भारतीय स्वर्णकार समाज, नवयुवक सराफा एसोसिएशन के पदाधिकारी व सदस्य, सराफा प्रतिनिधि उपस्थित थे। दक्षता समिति की बहाली हेतु पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार का शॉल व पुष्पगुच्छ देकर सत्कार किया गया। मान्यवरों का आभार मानते हुए बैठक की शुरुआत हुई। पुलिस आयुक्त ने अपने संबोधन में दक्षता समिति के सामने आने वाली अड़चनों और सुझाव आमंत्रित किए। उन्होंने इस आधार पर सराफा व्यापारियों को आश्वासन दिया कि यदि किसी दुकानदार ने कानूनी प्रावधानों का पालन करते हुए प्रामाणिक रूप से व्यापार किया हो और वो माल गलती से कोई केस का निकलता है तो व्यापारी पर धारा 411, 412 के तहत कार्रवाई नहीं की जाएगी और माल भी जब्त नहीं किया जाएगा। इस निर्णय का सभी व्यापारियों ने ताली बजाकर स्वागत किया। सराफा प्रतिनिधियों की ओर से राजकुमार गुप्ता, मनसुख सोनी, पुरुषोत्तम कावले, राजेश रोकड़े, किशोर धाराशिवकर, मनोज गावंडे, श्रीकांत भंडारकर ने अपने अपने अनुभव साझा किए। शिवाजी स्केटिंग क्लब नरेंद्र नगर के तीन में से दो स्केटर्स ने हाल ही में दिल्ली में आयोजित उनसाठवीं राष्ट्रीय स्तर की स्पीड स्केटिंग चैंपियनशिप में पदक जीते। दिल्ली में नेशनल स्पीड स्केटिंग चैंपियनशिप में सभी स्केटर्स ने बेहतरीन प्रदर्शन किया। पदक विजेताओं में under 11 boys Sharvil Pandelwar silver medal, under 11 girls में मिहिका अगाशे दो ब्रॉन्ज मेडल एवं अन्य खिलाड़ियों का समावेश है। राष्ट्रीय स्तर पर पदार्पण करने वाले एक और स्केटर आरव जाम्भुलकर ने भी बहुत अच्छा प्रदर्शन किया और आने वाले दिनों में कोच और स्केटिंग क्लब प्रशासन इन सबसे सर्वोत्तम प्रदर्शन की उम्मीद करती है। उपरोक्त सभी स्केटर्स ने उनसठवीं राष्ट्रीय चैंपियनशिप में बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए शहर को गौरवान्वित किया है। अब स्केटर्स अपने अगले प्रतिस्पर्धा के लिए तैयार है और इसके लिए उन्हें कोच सिन्हा सर से प्रशिक्षण मिल रहा है। तमाम विजेता खिलाड़ियों ने अपनी सफलता का श्रेय सिन्हा सर और क्लब के अन्य पदाधिकारियों को दिया है। बच्चों के माता-पिता और कोच ने उम्मीद जताई है कि बहुत जल्द ये स्केटर्स राज्य या देश के लिए खेलेंगे।
जिले समेत राज्य में कोरोना मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। नए वायरस से बढ़ते खतरे को देखते हुए जिला प्रशासन ने बुधवार को उच्च अधिकारियों की बैठक बुलाई और कर्फ्यू सहित नए प्रतिबंध जारी किए। कलेक्टर आर विमला ने कोविड वार्ड को आपात स्थिति में पूरी क्षमता से चालू रखने के निर्देश दिए। जिला प्रशासन ने आपातकालीन बैठक बुलाकर प्रत्येक विभाग और स्वास्थ्य व्यवस्था के प्रतिनिधियों को अलर्ट रखने का निर्देश दिया। जिला परिषद अध्यक्ष रश्मि बर्वे, कलेक्टर आर विमला के साथ मनपा आयुक्त राधाकृष्णन भी, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी योगेश कुंभेजकर, पुलिस उपायुक्त बसवराज तेली, मनपा के अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी, जिला पुलिस अधीक्षक ग्रामीण विजय मगर, जिला सर्जन डॉक्टर देवेंद्र पातुरकर, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर दीपक सेलोकर समेत तमाम विभागाध्यक्ष मौजूद थे। राज्य सरकार के कर्फ्यू के आदेश को देखते हुए सर्वसम्मति से Nagpur में रात नौ बजे से सुबह छह बजे तक कर्फ्यू लगाने पर सहमति रही। कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के लिए बृहन्मुंबई महानगर पालिका द्वारा जारी किए गए एक निर्देश के बाद Nagpur जिले में भी 31 दिसंबर को नए साल के जश्न पर प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया गया है। राज्य स्तरीय दुर्गराज किला बनाओ स्पर्धा में Nagpur के मंदार और अर्णव राजेंद्र उट्टलवार ने दूसरा स्थान हासिल करते हुए अपने कला कौशल का लोहा मनवाया है। सृजन की ओर से आयोजित इस स्पर्धा में राज्य भर से 1500 प्रतिभागी शामिल हुए थे। पुणे में हाल ही में विधायक रोहित पवार के हाथों भीमथड़ी जत्रा में आयोजित शानदार कार्यक्रम में उट्टलवार बंधुओं को इकतीस हजार रुपए नकद, प्रमाण पत्र, स्मृति चिन्ह से सम्मानित किया गया। इस अवसर पर सुनंदा पवार के साथ परीक्षक व अन्य अतिथिगण प्रमुखता से उपस्थित थे। मंदार और अर्णव राजेंद्र उट्टलवार ने इस वर्ष विजय दुर्ग किले की आकर्षक प्रतिकृति साकार की थी। इस वर्ष उनकी कृति को शुभम करोति व बाबा साहेब आप्टे स्मारक समिति की ओर से आयोजित स्पर्धा में द्वितीय पुरस्कार मिला। इसके अलावा उट्टलवार बंधुओं को सहयोग सेवा संगठन द्वारा आयोजित शिवरायगढ़ किले स्पर्धा में प्रथम तथा Vidarbha award winners welfare association की ओर से आयोजित किला स्पर्धा में भी प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। हाल ही में महापौर दयाशंकर तिवारी, उप महापौर मनीषा धावड़े, डॉक्टर शरद निम्बालकर, लीला चितले आदि मान्यवरों की उपस्थिति में ये पुरस्कार समारोह संपन्न हुआ।
एमपीडीए की रिकॉर्ड कार्रवाई करने से शहर में अपराध की संख्या काबू में रही है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार ने इस आशय की जानकारी दी। बुधवार शाम को पुलिस जिमखाना में पत्रकारों से चर्चा में सीपी ने बताया कि इस साल तिरसठ अपराधियों पर एमपीडीए की कार्रवाई करके जेल भेजा गया है। इसके पहले सर्वाधिक 36 कार्रवाइयां हुई थी। किसी भी गुंडे को सलाहकार मंडल अथवा अदालत से राहत नहीं मिली है। नवंबर माह तक 90 गुंडों को तड़ीपार किया गया है। गत वर्ष यह संख्या 43 थी। इस साल मकोका के तहत 7 कार्रवाई हुई है, जबकि 4 आगामी दिनों में होने वाली है। मेडिकल कॉलेज में दाखिला देकर ठगी करने वाले अंतर्राज्यीय टोली के खिलाफ भी मकोका की कार्रवाई की जाने वाली है। मौजूदा साल में 8000 मामले दर्ज हुए हैं। इनमें 94 हत्याएं शामिल है। बीते साल 97 हत्याएं हुई थी। 2001 से 2020 के दौरान उन्नीस सौ सत्तानवे हत्याएं हुई है। इस लिहाज से हर साल 100 हत्याएं होती हैं।
नायलॉन मांझे का इस्तेमाल खत्म करने के लिए जनवरी माह में बहत्तर मामले दर्ज करके पचासी आरोपियों को गिरफ्तार किया गया था। दिसंबर माह में सत्रह मामले दर्ज करके 27 आरोपियों को गिरफ्तार कर 17 लाख रुपए का माल बरामद किया गया है। महमूदा शिक्षण और महिला ग्रामीण विकास बहुउद्देशीय संस्था में ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना डीडीयू जेकेवाई के तहत चल रहे कौशल विकास कोर्स में प्रशिक्षण लेने वाले छात्रों तथा Central India Group of Institution के छात्र, शिक्षक तथा शिक्षकेतर कर्मचारियों के लिए कोविड 19 वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन किया गया। योगेश कुंभेजकर, मुख्य कार्यकारी अधिकारी, जिला परिषद डॉक्टर दीपक सेलुकर, जिला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर असीम इनामदार, डॉक्टर गवई और डॉक्टर किदव Nagpur जिला परिषद स्वास्थ्य विभाग की देखरेख में द्वितीय खुराक टीकाकरण कैंप का मार्गदर्शन किया गया। शिविर का उद्घाटन doctor Rahul Raut, doctor Humera Naushid CHO, Jagdish Chaudhary, BP Purkar आदि के हाथों किया गया। पूरा विश्व 2019 से कोरोना महामारी से जूझ रहा है। कई लोगों ने अपनों को खोया है। सब घर में होने की वजह से आर्थिक नुकसान हो रहा है। बेरोजगारी, महंगाई ने भी लोगों की कमर तोड़ दी है। कोरोना पर इलाज नहीं, किंतु अपनी इम्यूनिटी पावर बढ़ाने के लिए वैक्सीनेशन करवाने हेतु संस्था के सर्वोसर्वा पूर्व कैबिनेट मंत्री डॉक्टर अनीस अहमद ने वैक्सीनेशन कैंप का आयोजन किया था। डॉक्टर अनीस अहमद ने अपने भाषण में उपस्थित छात्रों और कर्मचारियों को पूरी तरह से टीका लगवाने के महत्व के बारे में बताया। गुरु घासीदास सतनामी समाज मानवोत्थान ट्रस्ट एवं समस्त सतनामी समाज Nagpur Maharashtra के तत्वाधान में परम पूज्य गुरु घासीदास बाबा जी की दो जयंती पर दो दिवसीय जयंती समारोह का आयोजन किया गया। समारोह का आयोजन मंडल मंथिरदास भट्टाचार्य, धनराज बंजारे, रामकुमार खुटेल, रुपेश कुर्रे, कृष्णा लहरे, सुनील कोसरे, लक्ष्मण टंडन, रेखचंद कुर्रे, हरिचंद बंजारे, कन्हैया बंजारे और शंकर मार्कंडे द्वारा किया गया। सर्वप्रथम गुरु बाबा जी की प्रतिमा पर पुजारी संतराम कोसरे द्वारा माल्यार्पण कर आरती की गई। इस समय बाबा जी के चरण पादुका खड़ाऊ के साथ शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें महिलाएं मंगल कलश शीश पर लेकर शामिल हुए। संत मनिकदास गुरुजी और उनकी टीम द्वारा भजन कीर्तन इस शोभा यात्रा का केंद्र रहा। इस दौरान महाप्रसाद का भी आयोजन किया गया। आयोजन के लिए ट्रस्ट पदाधिकारी नरेंद्र बघेल, दीपक रात्रे, तुलसीराम जोशी, मनोज कोसरे, अर्जुन कुर्रे, कृष्णा खुटेल, अनुज कोसरे, हेमंत कुर्रे, दलजीत कोसरे, धीरेन्द्र मारखंडे, संदीप कोसरे, पिंटू मारखंडे, संतोष जोशी, भागवत मारखंडे, घनश्याम कोसरे, जीतू कुर्रे आदि का योगदान रहा।
Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने बुधवार को प्लास्टिक पतंग के विरोध में कार्रवाई जारी रखी। एनडीएस दस्ते ने 10 जोन में छप्पन दुकानों का निरीक्षण किया। इसके अलावा उपद्रव खोजी दल ने दो प्रतिष्ठानों पर कार्रवाई की और दस हजार रुपए का जुर्माना वसूला। टीम ने बयालीस प्रतिष्ठानों और मंगल कार्यालयों का निरीक्षण किया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और उपद्रव खोजी दल के प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में मनपा की टीमों ने यह कार्रवाई की।
तो nagpur HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।